हेलो दोस्तों आप लोगों का स्वाग ने हमल चनल पर और आज की वीडियो में हम बात करेंगे तो अगर आप action movies के दिवाने हो और आपने Mad Max की कोई movie नहीं देखी है ऐसा शायद ही possible हो सकता है क्योंकि Mad Max series जो है उसकी जो film है वो one of the best action movies में हमेशा गिनी जाती है देखिए आप में से बहुत सार लोगों को लग रहा होगा कि Mad Max की movies है वो actually Hollywood movies है पर ऐसा नहीं है गाईज यह movies Australian movies है और अभी हाला कि Warner Brothers और Australian producers का joint venture उसको आप कह सकते हो लेकिन starting की जो पहली movie आई थी वो pure Australian movie थी और उसके वज़स से इस film series का जो starting का actor था Mel Gibson वो दुनिया भर में as a Mad Max बहुत ज्यादा popular हुआ तो चलिए बीना समय गवाए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो आज की वीडियो में सबसे पहली movie आती है Mad Max जो 1979 में बनाई गई थी और इस film को डिरेक्ट किया था डिरेक्टर जोर्ज मिलर ने और यह एक Australian film थी अब इस film की जो कहानी है इसमें कुछ murder होता है फिर हमारा जो actor है वो एक biker gang के साथ revenge लेने का काम करता है और यह film की जो action थी वो उस वक्रिटिसाइज की गई थी लेकिन यह film जब worldwide release की गई तो इसने Guinness book of record में नाम दर्ज किया क्योंकि इसने सारे पुराने records यानि जिस budget में फिल्म बनी है और compare to उस budget जितना विजनेस फिल्म ने किया है वो एक milestone था जो अब तक भी achieve नहीं हो पाया है तो इस वज़े से इस फिल्म के वज़े से इस फिल्म का actor Mel Gibson worldwide popular हुआ और इसके बाद आती है second number की movie Mad Max 2 यह इसके दो साल बाद आई थी और इसमें जो कहानी दिखाई गई है वो भी लगबग 2-3 साल आगे चली जाती है अभी इस फिल्म में कुछ इस तरह से दिखाया जा रहा है कि पूरी दुनिया जो है वो तबाव होते जा रही है और कुछ लोग अपने groups बना के आगे चल रहे है तो ऐसे में हमारा जो Mad Max है वो एक group के साथ जुड़ जाता है और वहाँ पे कैसे कैसे hurdles आते हैं और उन hurdles के साथ किस तरीके से लोग सामना करते वह हमें इस फिल्म में देखने को मिलेगा यह फिल्म आज भी one of the best action movies में गीनी जाती है जैसे कि Mad Max 2 नाम में Mad Max 2 है वैसे ही इस फिल्म का जो action है वो भी दूगना हो जाता है इसमें जो costume design और production value डाली गई है वो iconic मानी गई थी उस time period के हिसाब से और जो action sequences थे वो बहुत ज्यादा intense थे और Mel Gibson का जो performance था इस फिल्म में वो as a legendary character आज भी notice किया जाता है पूरी फिल्मी दुनिया में अब इसके बाद third number की जो movie आती है इस movie का नाम है Mad Max Beyond Thunderdome और यह Thunderdome जो फिल्म है यह introduce करती है Thunderdome को जो एक actually gladiatorial combat arena है लेकिन इस फिल्म का जो tone था वो Mad Max और Mad Max 2 के comparison में बहुत ज्यादा family friendly और fantastical tone था यह 1985 में बनाई गई थी हाला कि फिल्म बनाने का जो difference था वो चार साल का था लेकिन फिल्म में की जो कहानी है उसमें एक बहुत बड़ा jump देखने को मिलेगा यानि इस फिल्म में 15 साल कहानी जो है वो आगे चली जाती है और इस फिल्म को भी डिरेक्टर जॉर्ज मिलर ही ड मेल गिब्सन के करियर की लास्ट फिल्म रही इस फिल्म के बाद मेल गिपसन को मैड मै क्रोल करने का आगे जाके मौका नहीं मिला तो यह back-to-back की मुवी आई यह 2015 में आई चार नंबर पर जो यह फिल्म आई इस फिल्म का नाम था मैड मैक्स फ्यूरी रोड यह भी तो नौ साल पुरानी हो गई लेकिन आप आज भी इसको देखने बैठो इसमें कुछ एडल्ट कंटेंट है और इस वज़े से यह फिल्म आप आपके फैमिली के साथ नहीं देख सकते हो लेकिन इस फिल्म में टॉम हार्डी ने जितना बहतरीन पर्फॉर्मन्स दिखाया ना उसकी जितनी भी तारीफ की जाए वह कम है और साथी साथ चार्लीस थेरो इस फिल्म को एक साथ मिले थे और इसका विजूल इफेक्स के लिए भी नॉमिनेशन हुआ था लेकिन एवेड मिला ने पर पर्सनली इस फिल्म के विजूल इफेक्स मुझे इतने ज्यादा इंप्रेसिव लगे थे ना कि आप जब यह फिल्म देखो गये और इस फिल्म मे जो लड़ाई दिखाई गई और जिस तरीके का raw action दिखाया गया ना भाई साथ देखके मज़ा ही आ जाता है अगर आपने ये फिल्म देखिए तो आपको ये फिल्म कैसी लगी थी आप कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा और ये फिल्म देखते वक्त ना इस फिल्म का तो करेक्टर था फ्यूरियोसा उसको देखके भी मुझे ऐसे लगता था कि इसके उपर भी एक इंडिविजुल फिल्म बननी चाहिए और मेरी इसी चाहत को पूरा किया मैड मैक्स सिरीज वालों ने मैड मैक्स फ्यूरी रोड का एक प्रिक्वल बना के इस फिल्म का नाम ह फ्यूरियोसा मैड मैक्स सागा यह आज ही 24 में दोहजार 24 को वर्ल्ड वाइड लिज की गई है और इस फिल्म का भी रिव्यू जितना जबर्दस आया ना भाई साब यह फिल्म में पुद थेटर में जाके देखने का मन बना चुका हो और यह फिल्म जो है यह मैड मैक्स का एक स्पीन ओफ भी है और प्रिक्वल भी है यानि फ्यूरियोसा की जो कहानी आपको मैड मैक्स फ्यूरी रोड में रेखने मिलेगी उसके पहले फ्यूरियोसा के साथ क्या हुआ था और कैसे फ्यूरियोसा मैड मैक्स फ्यूरी रोड में जहां पर पहुशती है वहां तक कै के रोल में बहुत ज्यादा प्यार किया है अगर आप Chris Hemsworth के भी फैन हो तो ये फिल्म स्पेसिफिकली आपको थेटर में जाके ज़रूर से देखनी चाहिए और इतके बाद आने वाली है Mad Max की एक तवाही फिल्म इस फिल्म का नाम रहने वाला है Mad Max The Westland और इसमें हमको Tom Hardy वापस से Mad Max के रोल में देखने को मिलेगा और 99% चांसेस है कि डिरेक्टर जॉर्ज मिलर जिनों ने ये पूरी फ्रांचाइस को डिरेक्ट किया है वही इस फिल्म के डिरेक्टर रह सकते है तो आपका क्या उपिनियन है जब Mad Max The Westland आएगी तो वह फ्यूरी रोड से बहतर रहेगी या नहीं रहेगी कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरा परसनल उपिनियन यहीं कि फ्यूरी रोड जितनी परफेक्ट मुवी थी ना उतनी परफेक्ट मुवी बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है और एक डिरेक्टर जब एक मास्टरपीस बना देता है तो अपने ही मास्टरपीस के सामने वह उससे बढ़िया मास्टरपीस बनाना उसके लिए ही बहुत मुश्किल हो जाता है बट अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई